एक लड्डू रोज़ाना बच्चों को खिला दो, आँखों की रोशनी तेज होगी, दिमाग तेज होगा, बीमारियों से बचे रहेंगे और पेपर में बहुत ही अच्छे अच्छे नंबर लेकर आएंगे। क्योंकि ये जो लड्डू हैं बहुत ज़्यादा ताकत देते हैं, आपके दिमाग को तेज़ करते हैं। आंखें कमज़ोर हो गई हैं, चश्मा लग गया है तो आपकी आंखों की रोशनी बढ़ेगी इन लड्डुओं से। और साथ ही गर्मी में ठंडक प्रदान करने वाले हैं, बहुत सारी बीमारियों से बचाने वाले हैं और खाने को हज़म करने वाले हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो हमें लेनी है वो है सौंफ। जो सौंफ हम खाने में इस्तेमाल करते हैं, ये जो सौंफ होती है बहुत ज़्यादा गुणकारी होती है, आँखों की रोशनी बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करती है, गर्मी में ठंडक प्रदान करती है, साथ ही खाने को हज़म करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है और ये immunity booster भी है, बहुत सारी बीमारियों से भी आपको बचाती है। तो एक चौथाई कप आपको सौंफ लेनी है। अब इसे मिक्सी में पीस लेना है और इसे बिल्कुल बारीक पीसना है। एकदम बारीक तो नहीं रहता है क्योंकि हल्का हल्का सा छिलका उसमें रह जाता है। तो हम क्या करेंगे, इसे छान लेंगे ताकि जो छिलका है इसका वो अलग हो जाए। नहीं तो क्या होगा, जब आप लड्डू खाएंगे तो छिलका मुंह में आएगा, वो अच्छा नहीं लगेगा और फिर बच्चे खाएंगे भी नहीं। तो ये लड्डू ज़रूरी नहीं है बच्चे खाएं, इसे बड़े भी खा सकते हैं। इस तरह से इसे छान लेंगे बारीक छन्नी से और जो मोटा मोटा है ना इसे निकाल देंगे तो हमें बिल्कुल बारीक सौंफ का पाउडर मिल जाएगा। ये देखिए इस तरह से। तो इसे फ़िलहाल हम साइड में रख देते हैं। दूसरी चीज़ देख लेते हैं जो हमें चाहिए इन लड्डुओं को बनाने के लिए। यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप बादाम। बादाम जो होता है ये भी आँखों की रोशनी को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, दिमाग को तेज़ करता है। आपने सुना होगा कि बादाम देने से बच्चों का दिमाग तेज़ होता है। तो इसे हम यूज़ करेंगे अपने लड्डुओं में। और सोच रहे होंगे आप लोग कि ये तो गर्म होगा, पर सौंफ तो ठंडी है, तो दोनों चीज़ बैलेंस हो जाएंगी और ये आपको गर्म नहीं करेगी। तीसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे दो चम्मच ले रही हूँ ये है सफ़ेद मिर्च। जैसे काली मिर्च होती है ना, ये वैसी उसी तरह से होती है, सफ़ेद कलर की होती है। इसे दक्षिणी मिर्च भी बोला जाता है और आँखों की रोशनी बढ़ाने में ये बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो आपको क्या करना है, इस तरह से इस मिर्च को पीस लेना है, बारीक पाउडर तैयार कर लेना है। चौथी चीज़ जो हम यहाँ पे लेंगे वो है धागे वाली मिश्री। ये जो मिश्री है ये आपको किसी भी परचून किराना की दुकान पे आसानी से मिल जाती है और ये भी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है, बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं।
क्योंकि ये बहुत मोटी डली होती है इसकी, तो हमें छोटे-छोटे पीसेस में पहले इसको तोड़ना है, फिर मिक्सी में पीस के इसका पाउडर तैयार कर लेना है। ये देखिए इस तरह से इसका पाउडर तैयार हो जाएगा। इसे रखते हैं साइड में। अब गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसके अंदर डालेंगे देसी घी। यहाँ पे मैं गाय का देसी घी इस्तेमाल कर रही हूँ, जो कि बच्चों के दिमाग को तेज़ करता है और ये बहुत ज़्यादा ताकत भी देता है, बीमारियों से भी बचाता है। अब इसके अंदर मैं गेहूँ का आटा डाल रही हूँ एक कप। इस आटे को हमें भूनना है। गेहूं का आटा सभी जानते हैं हेल्थ के लिए अच्छा होता है, तो इसे हमें घी में धीमी धीमी आंच पे कम से कम 10 से 12 मिनट भूनना है, जब तक कि इसका जो कलर है वो हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन ना होने लगे और इसमें हल्की हल्की भीनी भीनी खुशबू ना आने लगे। जल्दबाजी नहीं करनी है, धीमी धीमी आंच पे इसे भूनते रहना है। यहाँ पे ये थोड़ा सा मुझे सूखा लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा घी इसमें और डाल दिया है। घी की कंजूसी मत करिएगा, नहीं तो फिर लड्डू बनेंगे नहीं। तो इस तरह से धीमी धीमी आंच पे इसे हमें चलाते हुए भूनते जाना है जब तक कि इसका जो कलर है वो चेंज होना स्टार्ट ना हो जाए। तो थोड़ा सा टाइम लगता है, 10-12 मिनट ज़रूर लगेंगे इसे पकने में। तो यहाँ पे 10-12 मिनट हो चुके हैं, इसका कलर बिल्कुल अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। बहुत ज़्यादा इसे जलाना नहीं है, इसका बड़े अच्छे से खुशबू आने लगती है इसे भूनते भूनते। तो जब आपको खुशबू आने लगे तो इसका मतलब समझ जाइए कि हमारा आटा बहुत अच्छे से। तो यहाँ पे आटा भुन चुका है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ प्लेट में और उसके बाद क्या करना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे मैं चाशनी बनाने जा रही हूँ। आप चाहे तो सीधा पिसी हुई मिश्री को आप आटे में मिला सकते हैं और सारी चीज़ें मिला के लड्डू बना सकते हैं। अगर सूखा लगे तो थोड़ा सा घी मिला दीजिएगा। मैं यहाँ पे थोड़ा दूसरा तरीका इस्तेमाल कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने आधा कप पानी लिया है और जो मिश्री थी हमारी वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है। इसे हल्का सा पकाना है, बस हल्की सी, जैसे आ, हमारी जलेबी की चाशनी होती है ना, हल्की सी चिप चिप करती है उंगलियों के बीच में, बस वैसी करनी है। बहुत ज़्यादा गाढ़ी करेंगे तो लड्डू टाइट हो जाएंगे। बस हल्का सा पकाना है। जब आपको लगे कि चाशनी आपकी पक गई है, थोड़ी चिपचिपाहट आ गई है इसके अंदर, बस कोई तार वार नहीं बनाना है, कोई तार नहीं बनेगा इसके अंदर, बस हल्की सी चिपचिपाहट चाहिए। और गैस को बंद कर दीजिएगा। जैसे आपको लगे चाशनी चिपचिपी हो गई जलेबी जैसी, बस यहाँ पे आपको क्या करना है, गैस बंद करने के बाद आपको ये जो आटा है भुना हुआ वो इसके अंदर डाल, ध्यान रहे इस टाइम पे गैस को आपको बंद कर देना है। गैस अगर तेज रहेगी तो आपका जो लड्डू है वो कड़क हो जाएगा। फटाफट से गैस को बंद कर दीजिएगा, फिर आटा डालिएगा और आटा डालने के बाद इसमें बाकी की सारी चीज़ें आपको डाल देनी है। तो यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ ये आ, काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा मैंने बचा लिया है क्योंकि कई बार बच्चे थोड़ा तीखा होगा तो नहीं पसंद करते, तो आप चाहे तो पूरा भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने बादाम डाल दिया है जिसे मैंने मोटा मोटा पीसा था, और सौंफ का पाउडर भी डाल दिया है। तो इस तरह से बस फटाफट सारी चीज़ें मिक्स करेंगे और ये हमारा लड्डू का मिक्सचर तैयार हो जाएगा। तो काफ़ी गर्म है अभी, इस तरह से मिक्स कर लेती हूँ मैं इसे।
और इसे फटाफट से हम किसी थाली में निकाल लेंगे ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए और फिर हम इसके लड्डू बना पाएँ। बस देखिए मिक्स हो गया, हमारा लड्डू का मिक्स तैयार है। बस इसे किसी थाली पे निकाल लें। तो यहाँ पे मैंने स्टील की थाली में इसे निकाला है, प्लास्टिक वगैरह पे मत निकालिएगा क्योंकि बहुत गर्म है, तो हमेशा स्टील का बर्तन यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसे मैंने निकाल लिया। अभी इसमें हम हाथ नहीं लगा पाएंगे क्योंकि बहुत गर्म है। हल्का सा ठंडा होने दीजिए, जब हम इसे हाथ लगा पाएंगे इसके लड्डू बहुत ही आसानी से बन जाएंगे। एकदम ठंडा नहीं करना, तो हल्का मीडियम गर्म है। इस तरह से हाथ में लेंगे मिक्सचर और दोनों हाथ में इस तरह से करते हुए लड्डू बना लेंगे। बहुत ही आसानी से लड्डू बन जाते हैं। देखिए हाथ जल रहा है ना मेरा थोड़ा सा, फिर भी मैं दोनों हाथों का इस्तेमाल कर रही हूँ तो मुझे पता नहीं चल रहा है इतना गर्म। तो इस तरह से आप फटाफट से लड्डू बना लीजिए। ठंडा करेंगे तो सेट करने में दिक्कत होगी, कई बार लड्डू नहीं बनता है। फिर भी अगर कई बार ठंडा हो जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा घी और मिलाइए और आसानी से लड्डू बन जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। बस फटाफट से इस तरह से सारे लड्डू अब बना लीजिए। अगर आप लड्डू नहीं बनाना चाहते तो भी एक तरीका है, आपको सिर्फ क्या करना है, सारी चीज़ों को मिला के रख लीजिए, आपकी पंजीरी तैयार हो जाएगी, वो भी आप खा सकते हैं अगर लड्डू नहीं बनाना चाहते। तो यहाँ पे मैंने लड्डू बना लिया और ये थोड़ा सा मिक्सचर ये देखिए बच गया था, तो इसे आप क्या कर सकते हैं, इसे वैसे ही खा सकते हैं। नहीं लड्डू बनाना चाहते, सारी चीज़ें मिला लीजिए, आपकी पंजीरी तैयार हो जाएगी, वो भी आप खा सकते हैं। तो आपको इसे खाना कैसे है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। आपको इसे सुबह नाश्ते में दूध के साथ एक लड्डू बच्चों को देना है या खुद भी खा रहे हैं तो दूध के साथ एक लड्डू खाना है डेली। और आप कुछ ही दिनों में देखेंगे आपकी रोशनी जो है वो आंखों की वो बढ़ने लगेगी, दिमाग आपका तेज़ हो जाएगा, डाइजेशन इम्प्रूव हो जाएगा, बहुत सारी बीमारियों से आप बचे रहेंगे। तो इस तरह से इन लड्डुओं को तैयार करिए और बना के रख लीजिए, बहुत दिन चलते हैं। डेली खाइए और अपनी ताकत बढ़ाइए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें।